आज हम देखने वाले हैं Mystery of the Missing Cap, जिसे लिखा है Manoj Das ने। ये उड़ीसा से हैं और एक बहुत ही जाने माने लेखक हैं। इनका जन्म जो है 27 फरवरी 1934 को हुआ था। और ये कहानी जो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ, इन्होंने तब लिखा था जब ये 13 साल के थे, जिस वक्त हमारे देश को आज़ादी मिली थी तब की बात है ये। तो इन्होंने बहुत ही ज़्यादा कंट्रीब्यूशन दिया है लिटरेचर में, लेखन के फील्ड में। इसी वजह से इन्हें 2001 में पद्मश्री से इन्हें सम्मानित किया गया था और पिछले साल यानी 2020 में इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। तो अब मैं आपकी बुक में जो दिया गया है उसको फॉलो करके आपको बताने की कोशिश करूँगी कि क्या है इस कहानी में। तो हम इंट्रोडक्शन देखते हैं, जो Manoj Das का इंट्रोडक्शन, जो ऑथर हैं इस कहानी के, Mystery of the Missing Cap के, उनके बारे में देखते हैं कि आपकी बुक में क्या लिखा गया है। Manoj Das is a prolific author. Prolific का मतलब होता है कोई ऐसा व्यक्ति जिसे बहुत ही ज़्यादा नॉलेज हो, बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव इंसान। तो वो बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव ऑथर है, हम ऐसा कह सकते हैं। He writes in both Odia and English. वो उड़िया और इंग्लिश दोनों में लिखते हैं। And is a professor of English at the Sri Aurobindo International University, Pondicherry. तो पौंडीचेरी में एक यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है श्री औरबिंदो इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी। तो वहाँ वो एक प्रोफेसर के रूप में वहाँ के बच्चों को पढ़ाते हैं, वहाँ के वो प्रोफेसर हैं। He has an unusually keen insight into human nature. जो ऑथर हैं मिस्टर Manoj Das, उनके पास इंसानों को समझने की बहुत ही ज़्यादा गहरी दृष्टि है। कीन का मतलब होता है बहुत ज़्यादा, इंसाइट का मतलब होता है गहरी पहुंच होना। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि Manoj Das जो हैं उनको इतना नॉलेज है कि वो बहुत ही अच्छे से ह्यूमन बिहेवियर को समझ सकते हैं, इंसान के जो नेचर है उसको बहुत ही अच्छे से वो समझ सकते हैं। He blends realism with fantasy. उनकी जो भी लेखन होती है, जो वो, वो भी लिखते हैं, जो भी वो लिखते हैं, उसमें क्या होता है ना कि जो भी सच्चाई होती है उसको वो कल्पना के साथ, इमेजिनेशन के साथ बहुत ही अच्छे से ब्लेंड करते हैं। मतलब सच्चाई भी होती है और उसमें उनका इमेजिनेशन भी होता है, और इन दोनों चीज़ों को वो अपनी कहानियों में, अपने लेखन में बहुत ही अच्छे से उतारते हैं। बहुत ही अच्छे से इन दोनों चीज़ों का ब्लेंड उनके लेखन में दिखता है।
Satire with deep compassion, humour and pathos in his short fiction. Satire का मतलब क्या होता है? आलोचना। आपने सुना है किसी भी इंसान का आलोचना करना, मतलब उसको क्रिटिसाइज़ करना। तो अगर किसी व्यक्ति के बारे में आप आलोचना कर रहे हो या फिर किसी चीज़ के बारे में अगर आप आलोचना कर रहे हो, लेकिन इस तरीके से आप आलोचना कर रहे हो कि किसी को हंसी आ जाए, ह्यूमरस वे में अगर आप कर रहे हो, व्यंग्यात्मक रूप में कर रहे हो, तो उसे कहते हैं सटायर। तो Manoj Das जो भी सटायर लिखते हैं उसमें डीप कंपैशन होता है, मतलब करुणा होती है, मतलब बहुत ही डीपली, बहुत ही अच्छी तरीके से वो लिखते हैं। उसमें दया का भाव भी आपको नज़र आता है उनके सटायर में। और वो जो भी शॉर्ट स्टोरीज़ लिखते हैं, जो भी फिक्शन कहानियाँ लिखते हैं, फिक्शन मतलब कि काल्पनिक कहानियाँ जो भी वो लिखते हैं, तो उसमें ह्यूमर भी रहता है यानी व्यंग भी रहता है और साथ ही साथ पैथोस भी होता है। पैथोस का मतलब होता है कि इस तरीके से लिखना कि जब रीडर उसको पढ़े, जब भी कोई पाठक उसे पढ़े तो उसकी जो भी भावनाएं हैं वो जागृत हो जाएं। अगर दुख की भावना है तो उसको और भी ज़्यादा अपने लेखन से जागृत करना, उसे कहते हैं पैथोस। तो ये सारी चीज़ें Manoj Das के लिखावट में, उनकी कहानियों में, उनकी किताबों में मिलती हैं। तो इस कहानी का Unit 1 हम शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले देखिए कुछ चीज़ें हैं जो लिखी गई हैं आपके बुक में। Does the title suggest that the story is a crime thriller? आपसे पूछा जा रहा है कि आप जब इस स्टोरी के टाइटल को पढ़ते हो जो कि है Mystery of the Missing Cap, तो उसे पढ़ने के बाद क्या आपको ऐसा लग रहा है कि शायद ये जो कहानी होगी ना किसी क्राइम के ऊपर बेस्ड होगी, कोई जुर्म हुआ होगा और उसके रहस्य को बताने के लिए ये स्टोरी लिखी गई होगी। क्या आपको ऐसा लग रहा है? ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। Do you get any hint from the title that the story is written in a lighter vein to create humour? अब आपसे एक और चीज़ पूछा जा रहा है कि आपको थोड़ा भी संकेत मिला क्या कि ये जो कहानी लिखी गई है ऐसे वे में लिखी गई है कि ये ज़्यादा सीरियस ना हो जाए और व्यंग प्रकट करे, मतलब आपको व्यंग्यात्मक वे में ये स्टोरी लिखी गई है। क्या आपको इसके टाइटल को पढ़ के लग रहा है? इसका मतलब क्या है कि आपको तो लग रहा होगा कि ये कोई क्राइम थ्रिलर है, लेकिन ये क्राइम थ्रिलर नहीं है। इसको बहुत ही लाइटर नोट के साथ लिखा गया। यहाँ पे जो वर्ड है लाइटर वेन, लाइटर वेन का मतलब यहाँ पे हुआ कि ज़्यादा सीरियस नहीं है, बहुत ही कम सीरियस है और इसमें ह्यूमर भरा हुआ है, व्यंग भरा हुआ है इस कहानी में।
जो कि आपको इसके टाइटल को पढ़ के बिल्कुल भी नहीं लग रहा होगा, लेकिन ऐसा ही है, ये व्यंग्यात्मक कहानी है। आगे कहा जा रहा है read the story, know the author's treatment to the human nature and enjoy the humour. आपसे कहा जा रहा है कि कहानी पढ़िए और देखिए कि ह्यूमन नेचर के बारे में किस तरीके से ऑथर ने बताया है कि ह्यूमन किस प्रकार से बिहेव करते हैं, और स्टोरी को एंजॉय कीजिए। The following unit presents two leading characters of the story, a minister and a village patriot of the post independent India. यानी कि यहाँ पे आपको दो लीडिंग कैरेक्टर्स मिलेंगे, एक तो एक मिनिस्टर है और एक गांव का ही एक देशभक्त इंसान, देश प्रेमी इंसान इस कहानी में लीड रोल है, यानी लीडिंग कैरेक्टर हैं। और ये जो कहानी है हमारे देश के ठीक आज़ादी के बाद की है। Notice how the writer portrays them. Portrays का मतलब होता है दिखाना। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि आप नोटिस करना कि किस प्रकार से राइटर ने यानी Manoj Das जी ने किस प्रकार से ये जो दो कैरेक्टर्स हैं, जो लीडिंग कैरेक्टर्स हैं, उनको दर्शाया है, किस तरीके से उनके कैरेक्टर को चित्रित किया है। तो अब शुरू होगी हमारी कहानी। It is certainly not my motive in recounting this episode of two decades ago to raise a laugh at the expense of Sri Moharana or Babu Virkishore, then the Honorable Minister of Fisheries and Fine Arts of my state. आपने देखा होगा ना टीवी में अक्सर कि अगर कोई सीरियल शुरू होता है तो उससे पहले एक डिस्क्लेमर आता है कि हमारा मकसद किसी भी जाति, धर्म, किसी भी लोगों को ठेस पहुंचाना नहीं है। तो कुछ इसी प्रकार का डिस्क्लेमर यहाँ पे Manoj Das ने इस कहानी के शुरू में ही कह दिया है। वो कह रहे हैं कि ये कहानी जो कि दो दशकों पुराना है, तो इसको फिर से याद करना और लोगों को सुनाना, इसमें उनका ये मकसद नहीं है कि वो Sri Moharana या फिर Babu Virkishore, जो कि उस वक्त के मिनिस्टर ऑफ फिशरी और फाइन आर्ट्स थे उनके स्टेट के, यानी उड़ीसा के स्टेट, उड़ीसा स्टेट के, तो उन दोनों का मजाक उड़ाना उनका मकसद नहीं है कि वो कहानी अभी बताएंगे तो लोग उनकी कहानी को सुनेंगे, फिर Sri Moharana के बारे में जानेंगे, फिर Babu Virkishore के साथ क्या हुआ ये जानेंगे और फिर हंसेंगे। तो उनका ये मकसद नहीं है कि इन दोनों का मजाक उड़ाकर ह्यूमर क्रिएट करना, व्यंग क्रिएट करना, ये उनका मकसद नहीं है। तो क्या है उनका मकसद? उनका मकसद है, वो आगे कहते हैं, on the contrary I wish my friends and readers to share the sympathy I have secretly nurtured in my heart for these two men over all these years. वो कह रहे हैं कि इसके ठीक उल्टा मेरा मकसद तो ये है कि मेरे जितने भी दोस्त हैं और मेरे जितने भी पाठक हैं जो मुझे इस वक्त पढ़ रहे हैं, उनके साथ मैं वो सहानुभूति शेयर कर सकूं, वो सहानुभूति जो मेरे अंदर छिप छिप कर पल रही थी इन दोनों इंसानों के लिए, इन दोनों इंसानों के लिए जो कि हैं Sri Moharana और Babu Virkishore, इन दोनों के लिए जो मेरे दिल में, मेरे अंदर जो सिंपैथी थी, जो सहानुभूति उत्पन्न हुई है, जो पैदा हुई है, मैं उसे अपने सभी दोस्तों के साथ और अपने सभी पाठकों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। Shri Moharana was a well to do man. Well to do man का मतलब होता है जो काफ़ी वेल ऑफ हो, प्रॉस्परस हो, अमीर हो। तो Sri Moharana जी जो थे वो काफ़ी अमीर थे। He had the only pakka house in an area of twenty villages. इस लाइन में आप, आपको पता चल गया होगा कि बीस गांव थे। जिस एरिया में Sri Moharana जी रहते थे वहाँ पे बीस गांव थे और उन बीस गांव में किसी का भी पक्का घर नहीं था, लेकिन सिर्फ और सिर्फ Sri Moharana जी का ही पक्का हाउस था। पक्का हाउस का मतलब जो घर पकी हुई ईंटों से बना हो। White washed on the eve of India achieving independence. तो ये जो कहानी है जो अभी बताई जा रही है, ये तब की बताई जा रही है जब हमारा देश आज़ाद हुआ था 1947 की। तो आज़ादी के जश्न में, आज आज़ादी का जो अवसर था उस उपलक्ष्य में उन्होंने अपने घर को पेंट करवाया वाइट कलर से। The house shone as a sort of tourist attraction for the flocks of the nearby villages. Flocks का मतलब होता है लोग। तो उनका जो घर था वो इस प्रकार से अब चमकने लगा। शॉन का मतलब होता है चमकना। तो उनका जो घर था ना वो इतना चमकने लगा, इतना मतलब सुंदर दिखने लगा कि वो एक तरीके से टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने लगा अपनी तरफ। जितने भी आसपास के जो भी विलेज में जो लोग थे वो आकर उनके घर को देखते थे। They stopped and looked at it whenever they passed by. जितने भी लोग थे वो उनके घर के आसपास से जब भी वो पास करते थे, जब भी आते थे उनके घर के आसपास, तो वो रुकते थे और उनके घर को देखते थे। For none could overlook the symbolism in this operation that had been carried out after nearly half a century. अब देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो Sri Moharana जी थे उन्होंने अपने घर को जो पेंट करवाया था, लगभग आप कह लो कि उनका घर जो है पचास सालों के बाद ही पेंट हुआ था। और कब पेंट हुआ? जब हमारे देश के आज़ादी का जो अवसर आया, जब हमारा देश आज़ाद हो गया और वो जो खुशी का जो अवसर आया, इतना अच्छा जो अवसर आया, तो उसमें जब उन्होंने अपने घर को पेंट करवाया तो उनका जो घर था वो प्रतीक बन गया। किसका प्रतीक बन गया?
वो प्रतीक बन गया हमारे देश की आज़ादी का और उसको कोई भी नज़रअंदाज नहीं कर पा रहा था। इसीलिए हर कोई जो भी वहाँ से आता जाता था वो रुकता था और उनके घर की तरफ देखता था। Shri Moharana had a considerable reputation as a conscientious and generous man. Reputation का मतलब होता है ख्याति, कॉन्शियंसस का मतलब होता है लगनशील इंसान, एक ऐसा इंसान जो पूरे लगन के साथ कोई भी काम वो करता हो तो पूरे लगन के साथ, पूरे मन के साथ करता हो। जेनरस का मतलब होता है दरिया दिल इंसान, दानवीर इंसान। तो यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि Sri Moharana जी जो थे उनकी काफ़ी ज़्यादा प्रतिष्ठा थी, बहुत ही ज़्यादा उनकी ख्याति थी और वो बहुत ही लगनशील इंसान थे और बहुत ही ज़्यादा दरिया दिल इंसान भी थे। He was an exemplary host with two ponds full of choice fish and a number of well cared for cows. Exemplary का मतलब होता है आदर्श, होस्ट का मतलब होता है स्वागत करने वाला। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि वो जो थे ना वो लोगों को मतलब अपने घर पे इनवाइट करते थे तो वो बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखते थे लोगों का। वो बहुत ही आदर्श इंसान थे, जिसे भी इनवाइट करते थे तो उनको उनका वो बहुत अच्छे से स्वागत करते थे, सत्कार करते थे। और उनके पास दो तालाब थे और उन दोनों तालाब में अलग-अलग प्रकार की मछलियाँ थीं, पूरी भरी हुई अलग-अलग प्रजाति की मछलियाँ थीं। और उनके पास बहुत सारी गायें भी थीं और उन गायों की देखभाल करने के लिए उनके पास अच्छी जगह भी, जगहें भी थी। यानी कि उनके पास जितनी भी गायें थीं उनको वो बहुत ही अच्छे से सत्कार के साथ रखते थे, उन गायों का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखते थे। He was a happy villager, वो बहुत ही खुश ग्रामीण इंसान थे। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे कि इन लाइन को, लाइनों को पढ़ के आपको ऐसा प्रतीत होता होगा कि लोगों की जो लिविंग थी वो सिंपल थी, सरल थी, आजकल की तरह नहीं है जो आपको यहाँ आपने आस अपने घर के आसपास ना आपने शायद मछली का तालाब भी नहीं देखा होगा। घर में तो आप छोड़ ही दो बात, भले ही कितने अमीर क्यों ना होते हों उस वक्त में, उस वक्त के जितने भी लोग हों, लेकिन तब भी उनकी जो लाइफ थी आज के लाइफ से अगर हम कंपेयर कर ले तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल थी। केम इंडिपेंडेंस, हमारे आज़ादी का समय आया। As is well known, the ancient land of India has had four major castes from time immemorial. Immemorial का मतलब होता है पुराने समय से। तो अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि हम सभी को पता है कि हमारे प्राचीन भारत में इस धरती पे हमेशा से चार मेजर कास्ट हैं।
चार मेजर कास्ट जो हैं वो एग्जिस्ट करते हैं बहुत ही पुराने समय से ही। But during the days immediately preceding independence, a new caste was emerging all over the country of patriots. लेकिन आज़ादी के ठीक पहले का समय जब हम देखें तो उसमें कहा जा रहा है कि आज़ादी का समय, यानी आज़ादी के जो ठीक पहले का जो समय था, उसमें हमारे इस प्राचीन धरती के ऊपर जहाँ पे हमेशा चार कास्ट थे, और वहाँ एक और नया कास्ट उभर कर आ गया, जो कि था देशभक्तों का कास्ट। जो देश प्रेमियों का कास्ट था वो हमारे देश में उभर कर आने लगा। The 15th of August 1947 gave a big boost to their growth. जैसे ही हमारा देश आज़ाद हुआ, वो जो दिन था 15 अगस्त 1947, तो उस समय ने, उस दिन ने और भी ज़्यादा बढ़ावा दे दिया। किसमें बढ़ावा दे दिया? जितने भी देशभक्त थे उनको और भी ज़्यादा ग्रो करने में, उनकी संख्या को और बढ़ाने में जो हमारा इंडिपेंडेंस हुआ उसने और भी ज़्यादा उसको बूस्ट कर दिया। बूस्ट का मतलब होता है कि आप किसी चीज़ को बढ़ावा दे रहे हो ना, उसको कहते हैं बूस्ट। तो उस चीज़ ने जो हमें इंडिपेंडेंस का जो दिन आया उसने और भी ज़्यादा बढ़ावा दे दिया और जो नंबर्स थे देशभक्तों का वो और भी बढ़ गया। In almost every village, beside Brahmins, Kshatriya, Vaishya and Shudras, a couple of patriots came into being. यहाँ पे कहा जा रहा है कि जितने भी विलेजेस थे तो उसमें जैसे कि कन्वेंशन चला आ रहा है कि चार कास्ट होते हैं, तो इसके साथ साथ ये चार कास्ट थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एंड शूद्रास, इसके साथ साथ आपको हर एक गांव में देश प्रेमी लोग भी मिल जाते। It was observed that the small fisheries of Sri Moharana were often exercised in honor of these new people. Honor का मतलब होता है आदर, सम्मान। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि ऐसा प्रतीत हो रहा था कि Sri Moharana जी के यहाँ जितनी भी मछलियाँ थीं तो उनका इस्तेमाल उन लोगों के लिए, उन लोगों के आदर सम्मान के लिए किया जा रहा था जो कि देशभक्त थे, देश प्रेमी थे। ये जो नए लोग उभरे थे जो कि थे देश प्रेमी, उनके आदर में, उनके सम्मान में जितनी भी मछलियाँ थी थी Sri Moharana जी के यहाँ, उनका उपयोग हो रहा था। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब या तो ये हो सकता है कि Sri Moharana जी खुद ही अपने यहाँ की जो मछलियाँ हैं उनको गिफ्ट देते होंगे, उन देशभक्तों को गिफ्ट देते होंगे उनका उनका सम्मान करने के लिए। या फिर आप एक तरीके से कह लो कि उनके घर में वो खुद ही उन लोगों को बुलाते होंगे, जितने भी देश प्रेमी लोग हैं उनको बुलाते होंगे, उनको अपने यहाँ की जो मछलियाँ होंगी वो खिलाने के लिए। यही हो सकता है ना। एक्सरसाइज का मतलब क्या होता है? यूज़ करना किसी चीज़ को। तो उनके यहाँ की जो मछलियाँ हैं वो यूज़ हो रही थी किनके सम्मान में? देशभक्तों के सम्मान में, जो देश प्रेमी थे उनके सम्मान में। तो इसका यही मतलब हो सकता है कि Sri Moharana जी खुद ही उनका सम्मान करते होंगे और उन्हें अपनी मछलियाँ देते होंगे जितने भी देश प्रेमी थे उन्हें, या फिर अपने यहाँ खाने पे बुलाते होंगे, ऐसा भी हो सकता है। या फिर दोनों करते होंगे, गिफ्ट भी देते होंगे और खाने पे भी बुलाते होंगे उन सभी देश प्रेमियों को। And observers began to notice that Shri Moharana himself was fast becoming a patriot. अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो देखने वाले थे, जो इन सभी चीज़ों को देख रहे थे कि Sri Moharana जी क्या कर रहे हैं, तो वो धीरे-धीरे ये नोटिस करने लगे, उन्होंने ये नोटिस किया कि Sri Moharana जी जो हैं वो खुद ही धीरे-धीरे देश प्रेमी बनते जा रहे हैं, देशभक्त बनते जा रहे हैं। As I found out later, he had even nursed ambition to become a member of state legislature. Ambition का मतलब क्या होता है? एम्बिशन का मतलब होता है महत्वाकांक्षा, अभिलाषा। ठीक है, आपके अंदर एक अभिलाषा आ गई कि आप कोई चीज़ अचीव करना चाहते हो हार्ड वर्क करने के साथ, मतलब आप हार्ड वर्क करोगे और उसके बाद आपकी जो इच्छा है, आपकी जो अभिलाषा है, आप उसको पूरा करोगे, उसे अचीव करोगे, उसे कहते हैं एम्बिशन। नर्स्ड का मतलब होता है पालना, ठीक है, किसी किसी चीज़ को पालना। तो यहाँ पे जो इच्छा थी उनकी, उनकी जो अभिलाषा थी वो उसे पाल रहे थे। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो ऑथर हैं उन्हें बाद में ऐसा पता चला उन्हें कि Sri Moharana जी जो हैं उनके अंदर एक ऐसी अभिलाषा पैदा हो रही है जिसे वो पूरा करना चाहती है। एक एम्बिशन उनके उनके अंदर पैदा हुई है। वो एम्बिशन क्या थी? वो एम्बिशन थी कि वो स्टेट लेजिस्लेचर यानी कि विधानसभा के मेंबर बनना चाहते थे, यानी कि वो पॉलिटिक्स में आना चाहते थे। ऐसी एम्बिशन Sri Moharana जी के अंदर पलने लगी थी, ऐसी इच्छा उनके अंदर होने लगी थी। The incident I now relate occurred at the outset of his endeavour in that direction.
आउटसेट का मतलब होता है शुरू होना। किसी चीज़ की जब शुरुआत होती है उसे कहते हैं आउटसेट। और इंडेवर का मतलब होता है प्रयास करना। किसी चीज़ को अचीव करने के लिए जो आप जितने भी प्रयास करते हो उसे कहते हैं इंडेवर। तो अभी जिस इंसिडेंट के बारे में जो वाक़यात हुआ है, जिसके बारे में अभी ऑथर बताने वाले हैं, उसके बारे में वो कह रहे हैं कि ये जो इंसिडेंट है वो तभी हुआ होगा जब Sri Moharana जी अपने ये जो एम्बिशन था उनका कि वो विधानसभा के मेंबर बनना चाहते हैं, तो इसी एम्बिशन को पूरा करने में जो वो करने जा रहे थे, ठीक उसी दौरान ये जो घटना थी वो हुई, जिसके बारे में अभी ऑथर हमें बताएंगे। I witnessed the incident as a small boy in my maternal uncle's house, which I frequently visited, being just near Shri Moharana's. तो वो बता रहे हैं कि उन्होंने इस घटना का साक्षात्कार तब किया जब वो बहुत ही छोटे बच्चे थे। मैंने जैसे कि आपको बताया कि वो लगभग उस वक्त तेरह साल के थे। तो जब वो तेरह साल के थे तो वो अपने मामा जी के घर पे गए होंगे और उनके मामा जी के घर के पास ही Sri Moharana जी रहा करते थे। तभी उन्होंने इस घटना का साक्षात्कार किया। इस घटना से वो अवगत हुए जब वो अपने मामा के यहाँ अक्सर वो जाया करते थे, तभी उसी दौरान। When I narrate it, I do so naturally with the understanding which has matured in me with time. अब वो जो ऑथर कह रहे हैं कि वो जब भी ये कहानी बताते हैं तो वो बिल्कुल नेचुरल वे में बताते हैं, मतलब उसमें कोई मिलावट नहीं होता है। उन्होंने जो भी अंडरस्टैंडिंग डेवलप की है बड़े होने के साथ साथ, अंडरस्टैंडिंग का मतलब कि जो भी सूझबूझ उनके अंदर आई है उस सूझबूझ का हेल्प लेके वो इस कहानी को, इस इंसिडेंट को बताते हैं, नैरेट करते हैं और उसी सूझबूझ का इस्तेमाल करके वो हमें भी ये कहानी बता रहे हैं। In those early days of Swadeshi ministries, there were no deputy or sub-deputy ministers. अब यहाँ पे कहा जा रहा है स्वदेशी मिनिस्ट्रीज। स्वदेशी मिनिस्ट्रीज का मतलब क्या? इंडिपेंडेंस से पहले जितने भी मंत्रालय वगैरह थे वो तो अंग्रेज़ चलाते थे, लेकिन इंडिपेंडेंस के बाद सभी हमारे लोगों के अंदर आ गए, यानी स्वदेशी लोग, यानी कि हमारे ही देश के लोगों के अंडर में आ गए। तो इसलिए जो मंत्रालय जो था, जो हमारे देश के लोगों ही लोगों ही द्वारा चलाया जा रहा था, उसे कह कहा जा रहा है स्वदेशी मिनिस्ट्री। तो उस सम, उस ज़माने में क्या था कि जितने भी मंत्रालय थे, हमारे स्वदेशी मंत्रालय, जो नया नया स्वदेशी मंत्रालय हमारा बना था, जिसमें हमारे हमारे देश के ही लोग थे, तो उसमें कोई डेप्यूटी या फिर सब डेप्यूटी मिनिस्टर्स नहीं होते थे। मतलब होता है ना कि एक मेन मिनिस्टर होता है और उसके नीचे बाकी मिनिस्टर्स आते हैं, डेप्यूटी, सब डेप्यूटी। तो उस ज़माने में ऐसा नहीं था।
एक मिनिस्टर है तो वही मिनिस्टर पूरा का पूरा जो मंत्रालय था वो संभालता था। एक तरीके से आप कह लो कि उस ज़माने में जो जितने भी नेता थे उनको बराबर सम्मान दिया जाता था। शायद इसी कारण से वहाँ पे मतलब कोई डेप्यूटी या फिर सब डेप्यूटी मिनिस्टर्स को नहीं रखा जाता था, सब अपने आप में ही मिनिस्टर होते थे। All were full fledged honourable ministers. जैसा कि मैंने कहा कि पूरा का पूरा जो मंत्रालय था वो एक ही मिनिस्टर संभालते थे, तो इसीलिए उस मिनिस्ट्री का जो मंत्रालय था उस उसके सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑनरेबल यानी माननीय मंत्री हुआ करते थे। And Babu Virkishore who held the portfolios of fisheries and fine arts hailed from our district. अब यहाँ पे जो दूसरे कैरेक्टर हैं उनकी एंट्री हो चुकी है। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो बाबू वीर वीर किशोर थे वो जो थे उनके अंडर में आता था मछली पालन और ललित ललित कला का मिनिस्ट्री। फाइन आर्ट्स मतलब ललित कला, जो भी आर्ट और क्राफ्ट वगैरह होते हैं उसकी मिनिस्ट्री, और जो मछली की मिनिस्ट्री होती है, मछली पालन की जो मिनिस्ट्री होती है वो बाबू वीर किश वीर किशोर के अंदर ही में ही आती थी। और जो बाबू वीर किशोर थे वो जो ऑथर हैं Manoj Das जी, उन्हीं के डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते थे, उन्हीं के डिस्ट्रिक्ट से वो आए थे। पोर्टफोलियोज़ का मतलब होता है कि जैसे कि कोई मिनिस्टर है तो वो जिस डिपार्टमेंट में काम कर रहा है, जिस विभाग में काम कर रहा है, उसको कहते हैं पोर्टफोलियो, और उसी विभाग का वो जितना भी काम वगैरह है उसको संभालता है। तो यहाँ पे जो बाबू वीर किशोर थे उनका पोर्टफोलियो कौन सा था? फिशरीज एंड फाइन आर्ट्स का। The sponsors of Shri Moharana thought is proper that his debut into politics should have the blessings of Babu Vir Kishore. आपने कभी देखा होगा ना टीवी में बोलते हैं ना इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं, तो ठीक उसी प्रकार से यहाँ पे जो स्पॉन्सर है उसका मतलब है प्रायोजक, लेकिन यहाँ पे किसी किसी कार्यक्रम के प्रायोजक नहीं, यहाँ पे है Sri Moharana मोहराना जी जो हैं उनके सपोर्टर्स, जो लोग उनको सपोर्ट करते होंगे कि हाँ हाँ ठीक है आपको ना विधानसभा में होना चाहिए, आपको पॉलिटिक्स में आ जाना चाहिए, तो जो लोग उनको सपोर्ट करते थे उनको कहा जा रहा है स्पॉन्सर्स। तो उनके जो सपोर्टर्स थे Sri Moharana जी के, उनके दिमाग में ये आया कि अगर Sri Moharana जी को डेब्यू करना है पॉलिटिक्स के अंदर तो उसमें उससे पहले उन्हें बाबू वीर किशोर जो हैं उनका उनके आशीर्वाद की ज़रूरत होगी, उनके आशीर्वाद के साथ ही उन्हें पॉलिटिक्स में डेब्यू करना चाहिए। डेब्यू का मतलब होता है प्रथम प्रवेश, जैसे हम बोलते हैं ना कि रणवीर सिंह की डेब्यू फिल्म कौन सी थी बॉलीवुड में, तो हम कहते हैं बैंड बाजा बारात थी। ठीक उसी तरीके से जो Sri Moharana जी हैं उनको भी डेब्यू करनी थी पॉलिटिक्स के अंदर, राजनीति के अंदर, तो डेब्यू करनी थी तो उनको कहीं ना कहीं से तो शुरुआत करनी होती ना। तो उन्होंने सोचा कि उनको शुरुआत तो करनी चाहिए Babu Virkishore के आशीर्वाद के साथ, यानी कि उनके साथ थोड़ा मेल जोल बढ़ाएंगे वो, तभी तो उनकी डेब्यू हो सकती है। कहाँ? पॉलिटिक्स में। In those days, a minister's daily life was largely made up of speech making at public receptions. उस ज़माने में क्या होता था ना कि जितने भी मिनिस्टर थे उनके जो दिनचर्या था उसका सबसे बड़ा हिस्सा भाषण देने में ही गुजरता था। भाषण देने कहाँ? भाषण देने में, पब्लिक रिसेप्शन में, जो भी पब्लिक समारोह वगैरह होते थे, जो स्वागत समारोह वगैरह हुआ करते थे जनता के बीच में, आम लोगों के बीच में, तो वहाँ जा जाकर जो मिनिस्टर्स थे, जो भी मंत्री वगैरह थे, वो भाषण दिया करते थे। ठीक है। A reception was arranged for Babu Virkishore with Shri Moharana as the chairman of reception committee. तो अब जितने भी लोग थे उन्होंने सोच लिया कि अब करना क्या है, तो क्या किया उन्होंने, उन्होंने भी एक स्वागत समारोह आयोजित कर दिया और उस स्वागत समारोह में Sri Moharana जी को चेयरमैन बना दिया उस रिसेप्शन, उस रिसेप्शन कमेटी का, उस स्वागत समारोह कमेटी का मेंबर बना दिया, उस चेयरमैन बना दिया। तो चेयरमैन बना दिया तो जब भी Babu Virkishore आएंगे तो किन से मिलेंगे? Sri Moharana जी से मिलेंगे, तो उनका काम भी उसी बहाने हो जाएगा। किनका काम? Sri Moharana जी का। Shri Moharana's huge ancestral cane chair was laid with a linen cover. अब क्या है कि Babu Virkishore जी आ रहे हैं तो उनके स्वागत में तो तैयारियां वगैरह होंगी ही, तो तैयारी किस प्रकार से हो रही है? Sri Moharana जी जो थे उनके पूर्वजों का एक चेयर था, ठीक है, किससे बना हुआ? केन जो पेड़ होता है ना उसके, उससे बना हुआ एक चेयर था। तो उसके ऊपर जो लेनिन का कपड़ा होता है, लेनिन शायद उसको मलमल बोलते हैं हिंदी में, क्या पतला सा स्मूथ सा कपड़ा होता है, वो उसके ऊपर लगाया गया उस चेयर के ऊपर। Upon which the best village seamstress had laced a pair of herons with two big fish in their beaks. और वो जो लिनन का कपड़ा जो कि उस चेयर के ऊपर लगाया गया था, उस लिनन के कपड़े के ऊपर उस गांव की सबसे अच्छी, सबसे अच्छा सिलने वाली जो दर्जिन थी, सीमस्ट्रेस का मतलब होता है दर्जिन, जो फीमेल टेलर होती है उसको कहते हैं सीमस्ट्रेस। तो जो दर्जिन थी उस विलेज की सबसे अच्छी सीमस्ट्रेस जो थी, उसने क्या किया, उस लिनन के जो कपड़े कपड़ा कपड़ा था उसके ऊपर दो बगुले बनाए और उन दोनों बगुलों के मुंह में, उनकी चोंच में दो मछलियाँ थी। हेरॉन्स का मतलब होता है बगुले, ठीक है। बगुले को देखा होगा ना, लंबा सा चोंच होता है और वो मछलियाँ खाते हैं। तो ऐसा ही अच्छा सा डिज़ाइन उस जो गांव, वो जो गांव था उस गांव की जो सीमस्ट्रेस थी, जो दर्जिन थी, उन्होंने उस लिनन के कपड़े के ऊपर बनाकर और उस चेयर के ऊपर लगा दिया गया। जब वो बन गया, वो डिज़ाइन बन गया, तो उसको चेयर के ऊपर लगा दिया गया ताकि Babu Virkishore जब आए तो उनका, उनको उसी के ऊपर बिठाया जाए। For a fortnight every day the children of the village lower primary school devoted the afternoon to the practice of the welcome song. तो अब देखिए क्या हो रहा है, Babu Virkishore जी आएंगे, बहुत बड़े नेता हैं, तो उनके स्वागत के लिए इतना कुछ किया जा रहा है, तो अब एक स्वागत गान भी गाया जाएगा, एक वेलकम सॉन्ग गाया जाएगा उनके स्वागत करने के लिए। और वो गाना कौन गाएंगे? वो बच्चे गाएंगे, उस गांव के बच्चे गाएंगे जो कि प्राइमरी स्कूल में पढ़ते हैं। तो ये जो बच्चे हैं जो ये गाना गाने वाले हैं, तो ये प्रैक्टिस तो करेंगे ही ना। तो जब Babu Virkishore आने वाले हैं तो उससे ठीक दो हफ्ते पहले ही से वो हर रोज़ दोपहर में उस उन उस स्वागत गाने का, उस स्वागत गान का प्रैक्टिस करते थे, रियाज करते थे, ताकि जब वो आएंगे तो सब कुछ अच्छे से वो गा सके। Among the many strange phenomena wrought by the great spirit of the time was the composition of this song. अब यहाँ पे जो ऑथर है वो कह रहे हैं कि इतनी सारी जो अजीबो गरीब घटनाएं हो रही हैं, जिसे बनाया है, जिसे तराशा है किसने? समय ने। और समय को यहाँ पे कहा जा रहा है द ग्रेट स्पिरिट, यानी कि महान आत्मा। तो उन सभी घटनाओं में एक और घटना थी जो अजीबो गरीब थी, और वो घटना क्या थी? वो घटना थी उस स्वागत गान का बनना। यहाँ पे जो वर्ड है रूट, रूट का मतलब यहाँ पे हुआ किसी चीज़ को बनाना, किसी चीज़ को तराशना। तो यहाँ पे जितनी भी घटनाएं आप सोचो कि अभी जो, जो भी घटनाएं वहाँ हो रही थी, तो वो घटनाएं किसकी वजह से हो रही थी, कौन वो घटनाओं को करवा रहा था? तो यहाँ पे ऑथर कहते हैं कि उन घटनाओं को करवा रहा था समय। इसीलिए समय को यहाँ पे कहा गया है महान आत्मा, ग्रेट स्पिरिट। और समय जितनी भी घटनाएं उस वक्त करवा रहा था, अजीबोगरीब जितनी भी घटनाएं हो रही थी, उनमें से एक और घटना समय ने करवाई, और वो थी स्वागत गान का लिखना, स्वागत गान का रचना। अब स्वागत गान गाया जा रहा है तो कोई ना कोई उसको बनाएगा तो ज़रूर ही ना। तो अब सोचने वाली बात है कि स्वागत गान के बनने को ऑथर ऐसा क्यों कह रहे हैं कि स्ट्रेंज घटना है, अजीबोगरीब घटना है, ऐसा क्यों कह रहे हैं? वो आगे बता रहे हैं, For the composer the head pandit of the school had lived 67 years without any poetic activity. अब हमें पता चल गया कि उस गाने का लिखा जाना क्यों इतनी अजीबोगरीब बात थी। वो इसलिए इतनी अजीबोगरीब बात थी क्योंकि उस गाने को जो लिखने वाले थे, जो कंपोज़र थे, वो कोई और नहीं, उसी गांव के एक स्कूल के हेड पंडित थे, हेड टीचर थे। यहाँ तक तो बात ठीक थी, लेकिन बात ये है कि ये जो हेड टीचर हैं, इन्होंने 67 ईयर से, सड़सठ सालों से उन्होंने कोई भी पोएम वोएम नहीं लिखा था। उन्होंने उन्होंने गीत संगीत के प्रति उनकी मतलब रुचि थी ही नहीं। आप एक तरीके से यही सोच लो, अगर होती तो उन्होंने कुछ तो किया होता ना, कुछ गाना लिखा होता, कोई पोएम लिखा होता, लेकिन सड़सठ सालों से उन्होंने कुछ भी ऐसा नहीं लिखा था। और ऐसे इंसान से स्वागत समारोह के लिए गाना लिखवाया गया, इसीलिए ये एक अजीबोगरीब बात थी। The refrain of the song still raises echoes in me. Echoes का मतलब होता है गूंजना और रेफरन का मतलब होता है अंत, किसी चीज़ को अंत कर देना। तो यहाँ लिखा हुआ है रेफरन ऑफ द सॉन्ग, इसका मतलब हुआ जो गाने के जो अंतिम बोल है उसके बारे में कहा जा रहा है। तो यहाँ पे जो ऑथर है वो कह रहे हैं कि वो जो गाना लिखा गया था उसके जो आखिरी बोल थे, उस गाने के जो आखिरी बोल थे, आखिरी लाइन थे, वो आज भी ऑथर के अंदर गूंजते हैं। मतलब पता नहीं किस प्रकार का था कि आज भी वो लाइन जो है उनके अंदर गूंजते हैं, उन्हें सुनाई देता है। Its literal translation would be, अब यहाँ पे उसका जो ट्रांसलेशन, उसका अनुवाद जो है किस प्रकार का होगा अंग्रेज़ी में, वो यहाँ पे बताया गया है। वो जो गाना वहाँ गाया गया होगा ऑब्वियसली उड़िया में होगा ना, तो उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन यहाँ पे दिया गया है। O mighty minister, tell us, do tell us, how do you nurse this long and broad universe. मतलब ओ महान मंत्री जी, बताइए, हम सभी को बताइए, प्लीज़ बताइए कि आप कैसे इतने लंबे चौड़े ब्रह्मांड की देख रेख करते हैं। The rest of the song catalogued the great changes nature and humanity experienced on the occasion of the minister's coming.
कैटालॉग का मतलब होता है लिस्ट बनाना। किसी चीज़ का आप लिस्ट बनाते हो उसे कहते हैं कैटालॉग। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि ये तो आपको बता दिए गए ना कि लाइन आखिरी बोल क्या थे उस गाने के, लेकिन उसके अलावा उस गाने में और भी तो चीज़ें थी ना, तो और बाकी जितनी भी चीज़ थी उसमें था क्या, ऑथर बता रहे हैं कि उसमें एक लिस्ट था और उस लिस्ट में क्या था कि अलग-अलग चीज़ों के बारे में बात की गई थी कि किस प्रकार से जो मिनिस्टर जैसे ही आए तो उनके आने से कैसे प्रकृति में बदलाव आए, जो नेचर है हमारा उसमें किस प्रकार के बदलाव आए और किस प्रकार के अनुभव जो लोग हैं मिनिस्टर के आने से, उस मंत्री के आने से महसूस कर रहे हैं, किस प्रकार का अनुभव उन लोगों को हो रहा है। तो उस गाने में और क्या-क्या था, आगे के लाइन में है How the sun almost blushed in romantic happiness that morning, कि किस प्रकार से जो सूरज है वो प्रेम युक्त खुशी के साथ उस सुबह ब्लश कर रहा था, शर्मा रहा था, मतलब सूरज के गालों के ऊपर लाली आ गई। वाह, ब्लश हम कहते हैं ना कि कोई ब्लश कर रहा है तो उसके चेहरे के बारे में ही हम बोलते हैं ना कि उसके चेहरा शर्म के मारे, शाइनेस के कारण, शर्माने के कारण लाल हो गया, उसी को कहते हैं ब्लश। तो यहाँ पे सूरज के बारे में कहा जा रहा है कि नेताजी आए तो सूरज शर्माए। How each and every bird recited a particular raga, कि किस प्रकार से नेताजी के आते ही जितनी भी चिड़ियाँ हैं वो गाना गाने लगी, एक अपने ही राग में वो गाना गाने लगी, जितनी भी चिड़ियाँ हैं वो सभी। And with what eagerness and throbbing of heart the women folk waited to blow their conch shells when the minister stepped into the village. और किस प्रकार से जो उस गांव की महिलाएं हैं वो उत्सुकता के साथ आतुर होकर अपने धड़कते हुए दिल के साथ मिनिस्टर जी का इंतज़ार कर रही हैं कि जैसे ही मिनिस्टर जी गांव की ज़मीन के ऊपर पाँव रखेंगे वैसे ही वो सभी अपना अपना शंख उठाएंगी और उनके स्वागत में शंख बजाएंगी। थ्रॉम्बिंग का मतलब होता है धड़कना, कॉन्क शेल शंख को कहते हैं। तो ये सारी बातें उस गाने में लिखी गई थी जो मिनिस्टर जी के स्वागत में गाई जाने वाली थी।
I know that nowadays ministers do not enjoy such glory. अब हम लोगों ने इतनी सारी चीज़ें पढ़ी कि पता नहीं मिनिस्टर जी के लिए क्या क्या हो रहा है। तो ऑथर इस बात को समझते हैं, इसीलिए वो कह रहे हैं कि हाँ मुझे पता है कि आजकल के जो मिनिस्टर्स होते हैं ना, उनको इस प्रकार का ट्रीटमेंट नहीं मिलता है। उनका मतलब इस प्रकार का ओहदा नहीं होता है कि उन्हें इस प्रकार का ट्रीटमेंट मिले। बात सही भी है क्योंकि आजकल के जितने भी मंत्री हैं, जितने भी नेता हैं, उनको ना प्यार भी उतना ही मिलता है और उसके साथ साथ उतना ही उनकी आलोचनाएँ भी होती हैं। But it was very different then. लेकिन उस वक्त की जो बात थी वो कुछ और ही थी, वो अलग ही बात थी, वो समय ही कुछ अलग था। We the rustic children wrangled over several questions. Rustic का मतलब होता है गांव में रहने वाले लोग, जिनका जो जीवन शैली होता है वो बहुत ही साधारण होता है, उस उन्हें कहते हैं रस्टिक। रैगल का मतलब होता है बहस करना। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि ऑथर कह रहे हैं कि ऑथर उस वक्त बहुत छोटे थे ना, बच्चे थे, तो वो कह रहे हैं कि हम जितने भी बच्चे थे, हम जितने भी ग्रामीण बच्चे थे, गांव के जितने भी बच्चे थे, वो इस बात के ऊपर बहस करते थे। मतलब बहुत सारे उनके पास क्वेश्चन थे और उसके ऊपर वो बहस करते थे। कौन से क्वेश्चन थे उनके पास? What does minister eat? वो बहस करते थे कि मिनिस्टर खाते क्या है। What does he think? वो सोचते क्या है। Does he sleep or not? क्या वे सोते भी हैं कि नहीं। Does he ever suffer from colic or colds? क्या मिनिस्टर जी को कभी सूल होता है या फिर उनको सर्दी खांसी होती है? कॉलिक का मतलब होता है सूल। और सूल आपने सुना होगा, जो पेट होता है ना, पेट में कई बार अचानक से मतलब दर्द होने लगता है, बहुत तेज़ दर्द होने लगता है, तो कहते हैं कि सूल हो गया है। तो ये सारी बातें बच्चों के दिमाग में आती थी और ऑथर भी उस वक्त बच्चे ही थे। Shri Moharana himself was hectically excited. Shri Moharana ji जो थे वो भी बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड थे, लेकिन उनके अंदर जो एक्साइटमेंट था ना वो थोड़ी परेशानियों वाला था। हेक्टिकली मतलब होता है कि जब आपको बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है किसी काम का, तो आप थोड़े से मतलब बर्डन फील करते हो ना, तो उसे कहते हैं हेक्टिकली। तो वो एक्साइटेड तो थे, लेकिन उनको ऑब्वियसली उन्होंने इतना, इतने बड़े मिनिस्टर को बुलाया है, तो उनको थोड़ी सी एक तरीके से कह लें बेचैनी सी हो रही थी। He used to sleep for a full hour in the afternoon. जो मोहराना जी थे वो अक्सर ना एक घंटे तक दोपहर में सोया करते थे। But he gave up this habit at the last ten days prior to the reception.
लेकिन उन्होंने ये आदत छोड़ दी। कब छोड़ी? जब स्वागत समारोह होने वाला था उसके दस दिन पहले ही से उन्होंने ये आदत छोड़ दी। दोपहर में एक घंटा सोने वाली आदत छोड़ दी। All his time passed in examining and re-examining details of the arrangements. उनका सारा का सारा समय वो स्वागत समारोह के जितने भी व्यवस्था उन्होंने की थी वो सही से हो रहा है कि नहीं हो रहा है उसको बार बार चेक करने में चला जाता था। वो बस यही चाहते थे कि सब कुछ अच्छे से हो जाए, तो इसीलिए वो उसी में हमेशा लगे रहते थे। Yet he seemed nervously uncertain. लेकिन उसके बावजूद उनके अंदर ना हमेशा एक घबराहट सी होती रहती थी, हमेशा एक घबराहट रहती थी कि पता नहीं सब कुछ ठीक से होगा कि नहीं होगा, पता नहीं क्या होगा अगर नेताजी आए तो। आगे की कहानी अगले यूनिट में है।